राजी ट्रेलि कश्मीरी लड़की का किर्दार निभा रही है आलिया भट नरी दिली आलिया भट की फिल्म राजी राजी का ट्रेलर रिलीज हो गया है फिल्म में आलिया भट भारती अजासुस का किर्दार निभा रही है जिसे पाकिस्तान में रहकर भारत के लिए काम करना पड़ता है फिल्म की कहानी काफी दिल्चस्प लग रही है और राजी को मेघना गुजार ने डाइरेक्ट किया है मेखना ने इस से पहले तलवार फिल्म डाइरिक्ट की थी आलिया वैसे भी जब से फिल्म इंडिस्ट्री में यह हैं बे अलग-अलग तरह के किर्दार कर रही हैं जिसमें हाईवे और उर्ता पंजाब में उन्होंने लीक से हटकर काम किया था इस बार भी वे कुछ ऐसे ही अंदाज में नजर आ रही है राजी का ट्रेलर वाकई काफरी दिल चस्प है और इसमें आलिया की मम्मी सोनी राजदान भी नजर आएंगी सल्मान के लिए इमोशनल हुई बहन और पिता लिखा मेरी ताकत मेरी खुशी मेरी जिंदगी मेरी दुनिया जमानत मिलने के दो दिन बाद सल्मान खान हुए इमोशनल लिखा मुझ पर उमीद नख होने के लिए शुक्रिया आलिया ने पापा महिश भटा और मम्मी सोनी राजदान के ट्रेलर देखने पर दिये गए रियेक्शन के बारे में बताया राजा के साथ मेरे मम्मी पापा दोनों ही जुड़े हुए है मम्मी ने तो फिल्म में काम भी किया है, दोनों ने ट्रेलर देख लिया है जब पहली बार पापा ने ट्रेलर देखा तो वे डाइनिंग एरिया से थोड़े अलग बैठे हुए थे और अपने लेप्टॉप पर उसे देख रहे थे अचानक हमें सीटी की आवाज सुनाई दी इस तरह हमें पता चला कि उन्हें ट्रेलर पसंद आया है ममी ने भी फिल्म में काम किया है और जब उन्होंने ट्रेलर देखा तो उनकी आँखे नम हो गई उन्होंने कहा कि यह बहुत ही भावग फिल्म है फ्लाइप में अचानक रणवीर सिंग से टकराई ये एक ट्रेस बोली सफर हुआ सुहाना राजी में विकी कौश अलालिया भट के साथ लीड रोल में नजर आएंगे राजी को जंगली पिक्चर्ज और धर्मा प्रोडक्शंज ने प्रोट्यूस किया है और फिल्म 11 माई को रिलीज होगी कहानी कश्मीरी लटकी की है जिसे 1971 में पाकिस्तान की जासूसी के लिए भेजा जाता है और भी हैं बॉलीवुड से जुड़ी धेरो खबरें हिंदी न्यूस से जुड़े अन्य अपडेट लगातार हासल करने के लिए हमें फेस्पुक और गूगल प्लस पर जॉइन करें ट्विटर पर फॉलो करें